अपने YouTube चैनल EXAM21 में आपका वेलकम है। इस भाग में हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी सिंधु सभ्यता टॉपिक से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होंगे। तो आइए इन प्रश्नों को हम लोग प्रारंभ करते हैं और यह क्वेश्चंस सारे संभावित आपके परीक्षाओं में आने वाले हैं, आए भी हैं, इसलिए आप लोग इनको बहुत अच्छे से देखिएगा। तो इस इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी सिंधु सभ्यता टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस इस भाग के जो फर्स्ट यानी पहला क्वेश्चन है वह है सिंधु घाटी सभ्यता का प्रसिद्ध नगर हड़प्पा स्थित था। तो यहाँ पर हड़प्पा साइट के बारे में पूछ रहा है कि हड़प्पा स्थल स्थित था। ऑप्शन है ए सिंधु घाटी के तट पर, बी रावी नदी के तट पर, सी गंगा नदी के तट पर एंड डी सरस्वती नदी के तट पर। तो इसका सही आंसर होगा बी यानी रावी नदी के तट पर। जो हड़प्पा साइट था वह रावी नदी के तट पर स्थित था। ओके, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है मोहनजोदड़ो के महा सॉरी मोहनजोदड़ो के महान स्नानागार की खोज किसने की थी? ओके, महान स्नानागार से तात्पर्य है ग्रेट बाथ। तो मोहनजोदड़ो के महान स्नानागार की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए है मार्शल, मार्शल का पूरा नाम है जॉन मार्शल। बी है माधव स्वरूप वत्स, सी है आर डी बनर्जी और डी है कनिंघम। तो इसका सही आंसर होगा आर डी बनर्जी, राखाल दास बनर्जी। इनके द्वारा मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाई गई थी, इसलिए महान स्नानागार की खोज इनके द्वारा ही की गई थी। ओके, बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला क्वेश्चन है सिंधु घाटी के समाज में कौन सा पशु शक्ति के प्रतीक से संबंधित था? ओके, तो शक्ति के प्रतीक से रिलेट था या संबंधित था। ऑप्शन ए है वृषभ, ऑप्शन बी है घोड़ा, ऑप्शन सी है सिंह एंड ऑप्शन डी है गज। तो इसमें सही आंसर होगा वृषभ। वृषभ जो है सिंधु घाटी समाज में शक्तिशाली या शक्ति के प्रतीक के से रिलेट था या संबंधित था। ओके, अगला क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप के किस भाग में हड़प्पा संस्कृति का उदय हुआ? क्वेश्चन को एक बार फिर देख लेते हैं हम लोग। भारतीय उपमहाद्वीप के किस भाग में हड़प्पा संस्कृति का उदय हुआ? ऑप्शन ए है पूर्वी, ऑप्शन बी है पश्चिमी, ऑप्शन सी है उत्तर पश्चिमी एंड ऑप्शन डी है दक्षिण पूर्वी। तो इसका सही आंसर होगा सी, ओके, उत्तर पश्चिम, क्योंकि यह जो हड़प्पा कल्चर था यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन था, यह भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्रों में यानी सप्त सिंधु प्रदेश में स्पेशली स्थित था, जबकि मुख्य सेंटर इंडस वैली घाटी ही थी। तो इसको ध्यान रखना हम लोग। तो यह जो सिंधु हड़प्पा संस्कृत था यह उत्तर पश्चिम क्षेत्र में था। वैसे तो इसका विस्तार अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया यानी वर्तमान में यह तीन देशों में है, लेकिन उस समय अफगानिस्तान और पाकिस्तान भारत का ही अभिन्न अंग था, इसलिए यह भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्रों में हड़प्पा संस्कृति का उदय हुआ या विद्यमान थी। ओके, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता ज्ञात हुई। तो सिंधु सभ्यता के बारे में यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में हमें ज्ञान कैसे हुआ या इसके बारे में जानकारी हमें किस स्रोत के द्वारा हुई? ऑप्शन ए है अभिलेख, ऑप्शन बी है साहित्य, ऑप्शन सी है उत्खनन से और ऑप्शन डी है सिक्कों से। तो इसका सही आंसर होगा सी, उत्खनन से। सिंधु सभ्यता के बारे में जानकारी पुरातात्विक साक्ष्यों से हुई है, यानी एक्सकेवेशन के द्वारा हुआ है, बाई एक्सकेवेशन यानी खुदाई के द्वारा सिंधु सभ्यता के बारे में जानकारी मिली है। तो इसका सही आंसर होगा सी, उत्खनन से। ओके, अगला प्रश्न है, हड़प्पा का आरंभिक उत्खनन किसके द्वारा किया गया था? यानी हड़प्पा का आरंभिक, हड़प्पा से तात्पर्य यहाँ साइट, हड़प्पा स्थल का आरंभिक उत्खनन किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन ए है आर डी बनर्जी, बी है दयाराम साहनी, सी है मैके एंड डी है मार्टिमर व्हीलर। तो इसका सही आंसर होगा बी, दयाराम साहनी द्वारा हड़प्पा का आरंभिक उत्खनन करवाया गया। और उस समय पुरातत्व विभाग के जो निदेशक थे, डायरेक्टर थे, वह जॉन मार्शल साहब थे। और यह भी ध्यान रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछ देता है कि हड़प्पन साइट या हड़प्पा स्थल की खुदाई दयाराम साहनी द्वारा कब कराया गया? तो 1921 ईस्वी में। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, 1921 ईस्वी में हड़प्पा स्थल का उत्खनन दयाराम साहनी के देख रेख में या दयाराम साहनी द्वारा कराया गया और उस समय पुरातत्व विभाग के जो प्रमुख थे जॉन मार्शल थे। ओके, बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो किस मेटल के बारे में उन्हें नॉलेज नहीं था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है। तो ऑप्शन ए है सोना यानी गोल्ड, ऑप्शन बी है चांदी यानी सिल्वर, ऑप्शन सी है लोहा यानी आयरन एंड ऑप्शन डी है तांबा यानी कॉपर। ओके, तो यहाँ पर संधव निवासियों को गोल्ड सोने के बारे में जानकारी था, चांदी के बारे में भी जानकारी थी, तांबा के बारे में भी जानकारी थी, लोहे के बारे में इन्हें जानकारी नहीं थी। तो इसका सही आंसर होगा सी लोहा, यानी सिंधु घाटी के निवासियों को लोहे जैसी धातु से वह परिचित नहीं थे या ज्ञान नहीं था। ओके, अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित पशु समूहों में से कौन सा समूह मोहनजोदड़ो की पाशुपति मुद्रा पर अंकित है? ध्यान रखना है, जो मोहनजोदड़ो से पाशुपति मुद्रा अंकित सील पर यानी पाशुपति मुद्रा मिली है वह एक सील पर है यानी मुद्रा पर अंकित है, तो उस पर किन किन पशुओं का अंकन है? तो यहाँ हम लोग देख लेते हैं कि यह पाशुपति शिव है और यह मेडिटेशन की मुद्रा में यानी ध्यान की मुद्रा में बैठे हुए हैं। तो इनके दाहिने तरफ राइट हैंड यह व्याघ्र है यानी टाइगर है, व्याघ्र है और हाथी है यानी एलिफेंट है और एलिफेंट है। इसके बाद व्याघ्र हो गया, हाथी हो गया, इसके बाद गैना गैंडा है, राइनोसेरस है, इसके बाद भैंसा यानी बफेलो। ओके, यह चार पशु है, पैर के पास डियर यानी हिरण है, तो इसको ध्यान रखना है। तो इसमें हम लोग देख लेते हैं कि इस मुहर पर पाशुपत शिव की जो मुद्रा है उस पर अंकित ये चार पशु हमें दिखाई पड़ रहे हैं, टाइगर, इसके बाद यानी व्याघ्र हो गया, एलिफेंट यानी हाथी, इसके बाद गैंडा और भैंसा, ये चार पशु। तो इसमें कौन से हैं? यहाँ पर सिंह दे दिया है, हाथी, भैंसा और वृषभ। तो वृषभ भी नहीं है इस पर, तो वृषभ भी नहीं होगा और यह भी नहीं होगा, यह दो गलत हो गए यहाँ पर, यानी हाथी और भैंसा तो सही है। बी ऑप्शन हम लोग देखते हैं, बी है व्याघ्र है, हाथी है, गैंडा है और भैंसा है। तो यह चारों पशु है, इसलिए सही यही होगा। अन्य ऑप्शन भी हम लोग देख लेते हैं। सी कह रहा है सिंह, तो लायन है नहीं, यहाँ पर टाइगर है यानी व्याघ्र है, बाघ है।
गैंडा है सही है, भैंसा है, और फिर यहाँ पर हार्स घोड़ा दे दिया है तो हार्स भी नहीं है, सिंह भी नहीं है, दो पशु इसमें भी मैच नहीं कर रहे हैं तो यह भी नहीं होगा। ऑप्शन डी कह रहा है वृषभ, तो ठीक है डी में वृषभ, और इसके बाद भैंसा, हाथी, गैंडा, तो यहाँ पर वृषभ भी मेंशन कर दिया है तो यह भी सही नहीं है। क्यों? क्योंकि व्याघ्र, हाथी, गैंडा और भैंसा है, इसलिए इसका सही आंसर होगा बी। तो आप लोग इसको अच्छे से समझ लीजिएगा कि मुहर पर जो चार पशु मिले हैं इनका बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन है। और यह जो सील मिली है वह मोहनजोदड़ो से, यह भी पूछा जाता है। तो यह चार पशु हैं, व्याघ्र, हाथी, गैंडा और भैंसा। ओके, बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पशुओं में से कौन हड़प्पा की मुहरों में प्राप्त नहीं होता? ओके, यह भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी हड़प्पा से जितने सील यानी मुहर प्राप्त हुए हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन से, वहाँ उस पर किस पशु का अंकन नहीं है। ओके, यही क्वेश्चन कर रहा है। ऑप्शन ए है वृष यानी आस्क यानी बैल, ऑप्शन बी है गज, ऑप्शन सी है व्याघ्र और ऑप्शन डी है गाय यानी काऊ। तो इसमें सही जो आंसर होगा काऊ, गाय का चित्र नहीं मिला है। यानी क्वेश्चन कर रहा है निम्नलिखित पशुओं में से कौन हड़प्पा की मोहरों पर प्राप्त नहीं है, तो गाय का चित्र नहीं बना मिला है या गाय काऊ उस पर मेंशन नहीं की गई है। ओके, जबकि वृष, व्याघ्र, गज का अंकन मिलता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में से कौन उत्तर प्रदेश में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे बार बार पूछा जाता है। उत्तर प्रदेश से संबंधित सभी परीक्षाओं में लगभग यह क्वेश्चन पूछा जाता है और यूपी पीसीएस में भी यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। क्वेश्चन एक बार फिर हम लोग देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में से कौन उत्तर प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन ए है लोथल, ऑप्शन बी है आलमगीरपुर, ऑप्शन सी है कालीबंगा, ऑप्शन डी है चान्हुदड़ो। ओके, तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा आलमगीरपुर। यह सिंधु घाटी या सिंधु घाटी सभ्यता का जो आलमगीरपुर साइट है या स्थल है, यह उत्तर प्रदेश में स्थित है। ओके, और उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में यह स्थित है। यह भी आपसे क्वेश्चन में पूछ देता है एग्जाम में, यानी मेरठ डिस्ट्रिक्ट में यह पड़ता है, मेरठ डिस्ट्रिक्ट में यह स्थित है और वह भी हिंडन नदी के किनारे है। ठीक है, तो हिंडन रिवर के किनारे आलमगीरपुर जो साइट है वह स्थित है और हिंडन नदी यमुना नदी की सहायक नदी है। ओके, तो यह इंपॉर्टेंट है, आगे आप लोग देखिएगा। और जो लोथल साइट है यह गुजरात में पड़ता है, कालीबंगा राजस्थान में पड़ता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से जूते हुए खेत का साक्ष्य मिला है, एविडेंस प्राप्त हुआ है। चन्हुदड़ो चान्हुदड़ो तो पाकिस्तान में चला गया है वर्तमान में। ओके, अब बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में सूती वस्त्रों के प्रयोग के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है, सूती वस्त्र के प्रयोग के प्रमाण कहाँ से मिलते हैं? ऑप्शन ए है मोहनजोदड़ो, बी है हड़प्पा से, सी है चन्हुदड़ो से और डी है बनवाली से। इसका सही आंसर होगा ए मोहनजोदड़ो से सूती वस्त्रों के प्रयोग का प्रमाण मिलता है। ओके, अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। ए कह रहा है आलमगीरपुर, तो आलमगीरपुर जो साइट है इंडस वैली सिविलाइजेशन का, यह उत्तर प्रदेश कह रहा है, तो यह सही है कि आलमगीरपुर जो स्थल है यह उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला बी कह रहा है लोथल, लोथल गुजरात को मैच किया है, यह भी सही है। लोथल साइट गुजरात राज्य में स्थित है या गुजरात स्टेट में पड़ता है। इसके बाद सी कह रहा है कालीबंगा, कालीबंगा हरियाणा मैच कराया है, जबकि यह गलत है। कालीबंगा हरियाणा में नहीं है, अपितु राजस्थान में स्थित है, ध्यान रखिएगा, राजस्थान स्टेट में पड़ता है। और अगला साइट है डी रोपड़, रोपड़ कह रहा है पंजाब है, तो यह भी सही है। इसका मतलब यह है कि कौन सुमेलित नहीं है, तो सी जो है वह सुमेलित नहीं है, कालीबंगा राजस्थान में पड़ता है, न कि हरियाणा में। बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरह के questions UP PCS, other state civil services services and UPSC यानी आईएएस के एग्जाम में भी इसी तरह के क्वेश्चन पूछा जाता है अधिकांशतया, ध्यान रखिएगा आप लोग। अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक जूते हुए खेत के साक्ष्य पाए गए हैं, यानी जूते हुए खेत का एविडेंस कहाँ से मिला है वह हम लोग देख लेते हैं। ऑप्शन है ए मोहनजोदड़ो, बी हड़प्पा से, सी कालीबंगा से और डी लोथल से। तो इसका सही आंसर होगा सी कालीबंगा से। खाली कालीबंगा से जूते हुए खेत का साक्ष्य मिला है, यानी हल से बनी हुई एक फील्ड मिला है जहां हल से बनी हुई यह नालियां मिली है और इस फील्ड से यानी खेत से दो फसल के बोए जाने का साक्ष्य मिला है, एक चना और दूसरा सरसों। ओके, तो चना यानी ग्राम एंड सरसों मिलेट, सॉरी मस्टर्ड, ओके, मस्टर्ड सीड मिला है का एविडेंस मिला है एंड ग्राम सीड का एविडेंस मिला है। तो यानी दो फसल सरसों और चना के बोए जाने का प्रमाण यहाँ से मिला है। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है, कालीबंगा राजस्थान में पड़ता है, तो यह भी इंपॉर्टेंट साइट है, आप लोग अच्छे से देखिएगा, एग्जाम में हमेशा यह क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे हम लोग देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल समुद्र व्यापार का मुख्य केंद्र था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल समुद्र व्यापार का मुख्य केंद्र माना जाता था? ओके, ऑप्शन ए है कालीबंगा, ऑप्शन बी है हड़प्पा, ऑप्शन सी है धौलावीरा एंड ऑप्शन डी है लोथल। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल समुद्र व्यापार, सी ट्रेड का मेन सेंटर था, केंद्र था। तो इसमें सही आंसर होगा लोथल, क्योंकि लोथल से गोदीवाड़ा या गोदीवाड़ा अथवा बंदरगाह या डॉकयार्ड का एविडेंस मिला है, साक्ष्य मिला है। ओके, तो इसका सही आंसर होगा डी। अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में निम्नलिखित में से कौन सी सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है अर्थव्यवस्था, ऑप्शन बी है धार्मिक जीवन, ऑप्शन सी है नगर योजना एंड ऑप्शन डी है सामाजिक जीवन। तो यहाँ इसमें सबसे सही आंसर होगा जो नगर योजना, यानी जो नगर बना बसाए गए थे वह प्लानिंग के साथ बसाए गए थे, यानी नगर नियोजन सबसे अच्छी व्यवस्था थी। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंधु सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी। एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है क्वेश्चन। आइए हम लोग अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के विशाल नगरों में से एक धौलावीरा कहाँ स्थित है? ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। हड़प्पा सभ्यता के विशाल नगरों में से एक धौलावीरा कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है सिंध में, ऑप्शन बी है पंजाब में, ऑप्शन सी है राजस्थान में एंड ऑप्शन सी है डी है गुजरात में। तो जो धौलावीरा साइट है, ध्यान रखना है, यह गुजरात स्टेट में या गुजरात राज्य में स्थित है या पड़ता है। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। और धौला धौलावीरा साइट से आप लोग जानते रहिएगा, यहाँ से ब्लैक बोर्ड का भी एविडेंस मिला है, साक्ष्य मिला है, और यहाँ से स्टेडियम का भी साक्ष्य मिला है, और यहाँ से जलाशय का का भी साक्ष्य मिला है। यानी यह तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बहुत इंपॉर्टेंट यह साइट है, गुजरात में स्थित है। आइए बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हड़प्पीय नगर तीन भागों में विभाजित है? ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। ऑप्शन ए है कालीबंगा, ऑप्शन बी है हड़प्पा, ऑप्शन सी है लोथल एंड ऑप्शन डी है धौलावीरा। तो इसका सही आंसर होगा डी, धौलावीरा। धौलावीरा जो साइट है डिवाइड थ्री पार्ट्स, यानी तीन भाग में यह विभाजित है। ओके, यानी पूर्व में, ईस्ट में, यानी पूर्व में नगर है, पश्चिम में, सबसे पश्चिम में सीटाडेल है यानी दुर्ग टीला, और बीच में मिडिल सिटी है यानी मध्य नगर अथवा अवम नगर है। ओके, जबकि इसके अलावा धौलावीरा के अलावा जितने भी साइट हैं सिंधु सभ्यता से संबंधित स्थल हैं, वह दो भागों में डिवाइड हैं, only two divide two part, एक नगर में और एक दुर्ग में। ओके, पूर्व में नगर टीला और पश्चिम में दुर्ग टीला था, जबकि धौलावीरा जो है तीन भागों में विभाजित था, इसलिए इंपॉर्टेंट है आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? ओके, यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन मानव इतिहास के किस काल से रिलेट है या संबंधित है? ऑप्शन ए है पूर्व पाषाण काल, ऑप्शन बी है आद्य ऐतिहासिक काल, ऑप्शन सी है नवपाषाण काल एंड ऑप्शन डी है ऐतिहासिक काल। तो इसका सही आंसर होगा बी, आद्य ऐतिहासिक काल, जिसे प्रोटो हिस्टोरिक एज कहते हैं। ओके, प्रोटो हिस्टोरिक एज से रिलेट सिंधु सभ्यता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर शिक्षा, एजुकेशन के बारे में साक्ष्य मिला है और अभिलेख भी मिला है, लेकिन जो अभिलेख मिले हैं या शिक्षा से संबंधित एविडेंस मिले हैं, लेखन का क्रिया का ज्ञान था और लेकिन वह पठनीय नहीं है, वह पढ़ा नहीं जा सका है। ओके, इसलिए इसे आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है या रखा गया है। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न थे, इनको आप लोग अच्छे से देखिएगा और हमारा चैनल EXAM21 आप लोग सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा, जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को तत्काल मिल जाया करे, कोई वीडियो मिस ना हो। ओके, तो फिर इसी तरह हम लोग महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ मिलते हैं अगले भाग में।